दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल का बटन जरूर दबाएं।
नमस्कार दोस्तों, मैं Vinay Dubey मुंबई से। तरस आता है भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के उन कद्दावर कार्यकर्ताओं का जो 20-20 साल 30-30 साल से भारतीय जनता पार्टी का डंडा और झंडा अपने कंधा पर डालकर चिल्लाते चिल्लाते नारेबाजी कर रहे थे। स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे दूसरे पार्टी के लोग आते हैं बाहरी और इन कार्यकर्ताओं से दरी बिछवाते हैं, कुर्सी लगवाते हैं और गालियां भी देते हैं, मेहनत मजदूरी करवाते हैं, जिंदाबाद बुलवाते हैं और जब अपना मलाई चाट के हो जाता है तो कल्टी निकल लेते हैं पतली गली। लेकिन उस कद्दावर कार्यकर्ता को कोई भी शर्म नहीं होती क्योंकि वो पार्टी के प्रति निष्ठावान होता है। लेकिन क्या वाकई में भारतीय जनता पार्टी और उसके जो सहयोगी दल है वो अपने कार्यकर्ताओं की इज्जत करते हैं? मुझे तो नहीं लगता। और जैसे ही उनका इस्तेमाल पूरा हो जाता है उनको बाहर फेंक दिया जाता है। आज की वीडियो में मैं आपसे आपको कुछ ऐसे लोगों से रूबरू कराऊंगा जिन्हें आप बहुत भली भांति जानते हैं और आज उनकी हालत भी जानते हैं। भारतीय जनता पार्टी और उनके जो संगठन है, चाहे वो RSS हो चाहे अन्य संगठन हो, इन्होंने कभी भी अपने कद्दावर कार्यकर्ताओं को आगे आने नहीं दिया, सिर्फ उनका इस्तेमाल किया। और ये बात अभी से नहीं, 1947 से चल रही है, जब नाथूराम Godse जैसे लोगों को महात्मा Gandhi की हत्या के लिए तैयार किया गया और यह हत्या होने के बाद नाथूराम Godse को RSS का व्यक्ति ही नहीं माना गया, सदस्य ही नहीं माना गया, उसे अपने हाल पे छोड़ दिया गया और उसको फांसी पे लटकने दिया गया। अगर आपको ये चीज़ याद ना हो तो मैं छोटी सी क्लिप दिखाना चाहूँगा। देश आज़ाद हुआ, बात आगे बढ़ी, कांग्रेस की सरकार आई, अटल बिहारी वाजपेयी जैसे माननीय नेता उभरे, लाल कृष्ण आडवाणी जी को रथ यात्रा दे दिया गया सोमनाथ से अयोध्या।
वो एक क्रांतिकारी, एक उगता हुआ सूरज थे। RSS को समझ में आ गया कि एल के आडवाणी को कैसे इस्तेमाल करना है। उन्होंने बाबरी मस्जिद शहीद करवाई, देश में एक मुद्दा लिया, जय श्री राम का घोष दिया। वो नारा जो केवल भारतीय जनता पार्टी का राजनीतिक नारा था, संतों का और हिंदुओं का नारा नहीं था। ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बात खुद एक संत कह रहे हैं।
बताइए बाबा जी, जय श्री राम साधु सन्यासी क्यों नहीं बोलेंगे?
ये जय श्री राम जो है ये भाजपा वालों का नारा है, तो जय श्री राम नहीं बोलेंगे।
हम्म।
ये राजनीतिक ना ना ना, ये राजनीतिक नारा है।
कोई नहीं बोलता जय श्री राम। हम्म।
हाँ, जय श्री राम नहीं बोलेंगे।
साधु संतों से कोई लेना देना नहीं इसका।
देखिए, साधु संतों तो सब समझ रहे हैं, साधु संतों को बोली और भाषा में जय श्री राम नहीं है।
हम्म। हम्म।
हाँ, जय श्री राम नहीं है, ये तो भाजपा वाले राजनीतिक उसके ऊपर में चला रहे हैं। जय श्री राम का नारा लगा लगा के सब सांप्रदायिकता फैला रहे हैं। हाँ, असांप्रदायिकता से जातिवाद फैला रहे हैं, मरवा रहे, कटवा रहे हैं, Hindu मुसलमान का लड़ाई है, झगड़ा करवा रहे हैं, तो ये जय श्री राम वाले हैं। हाँ, साधु संत तो कोई मरवा रहे हैं थोड़ी, साधु संत तो भेदभाव नहीं करता है, जातिवाद भेदभाव नहीं, साधु संत तो कोई किसी जाति और धर्म के वो नहीं करता है।
एल के आडवाणी को तब तक इस्तेमाल किया गया जब तक उनका पूरा रस न चूस लिया गया। जब वो खाली आम चूसे हुए आम की तरह हुए तो उन्हें बगल में फेंक दिया गया। आज लाल कृष्ण आडवाणी की क्या हालत है ये आप लोग देख रहे हैं। उसके बाद आए बहुत सारे संगठन जैसे विश्व Hindu परिषद, बजरंग दल वगैरह। उसमें से एक चेहरा उभर कर आया, प्रवीण तोगड़िया। जी हाँ, वो आक्रामक चेहरा जो हिंदुओं के लिए गर्व की बात हुआ करता था, लेकिन उसे भी RSS और BJP ने इस कदर चूस के बगल में फेंक दिया कि एक दिन उन्हें खुद कैमरे पे आकर ये बात रोते रोते बतानी पड़ी कि Narendra Modi जी, भारतीय जनता पार्टी और बाकी संगठनों ने उनके साथ कितना गिरा हुआ काम किया। उनकी बेशुदगी में शरीर एक गटर के पास पड़ी मिली थी आज से ठीक तीन साल पहले। वो किसी और ने नहीं, भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी संगठनों ने कराया। मैं ये बातें आपको क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि आप एक कद्दावर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं। आपको अपना अंत पता होना चाहिए कि आपका एंडिंग कहाँ पे होने वाला है। फिर 2014 में Narendra Modi जी की सरकार आई। Amit Shah और Narendra Modi ने मिलकर लगभग लगभग भारतीय जनता पार्टी के उस सारे कद्दावर नेताओं को बगल कर दिया, साइडलाइन कर दिया और एक छत्र राज भारतीय जनता पार्टी पर कब्जा करके बैठे। उन्हें एक चेहरा चाहिए था, जैसे एल के आडवाणी, नाथूराम Godse, प्रवीण तोगड़िया जैसा एक चेहरा चाहिए था जो इनके मुद्दों को आगे ले जा सके और एक पॉइंट तक जाके उनको समाप्त किया जाए।
Yogi Adityanath एक ऐसा मोहरा उनको समझ में आया कि जिसे इस्तेमाल किया जा सकता है अपने राजनीतिक फ़ायदे के लिए। उभरता हुआ आक्रामक Hindutva वाला चेहरा। Yogi Adityanath की छवि एक आक्रामक नेता की थी और उसे लगा, भारतीय जनता पार्टी को लगा कि ये एक ऐसा मात्र ऐसा चेहरा है जिसे हम जैसे घुमाएंगे वैसे वो घूमता रहेगा। लेकिन वो भूल गए ये Yogi Adityanath हैं। 2017 में मुख्यमंत्री बनाने के बाद तीन साल में भारतीय जनता पार्टी और RSS को समझ में आ गया कि ये इंसान को हम कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। Yogi Adityanath ने भी अपनी पूरी लॉबी तैयार कर ली और एक प्रेशर की राजनीति भारतीय जनता पार्टी और RSS पे करा दिया, जिसका खामियाजा ये भुगतना पड़ा कि लोकसभा विधानसभा के अंदर 200 विधायक, भारतीय जनता पार्टी के 200 विधायकों ने अपने ही मुख्यमंत्री के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया। संगठन में एक बड़ी नाराजगी की लहर योगी के लिए दिखाई देने लगी। अब योगी जी को बगल हटाना लाजमी था। 2022 का चुनाव घोषित हो चुका है। अयोध्या, काशी, मथुरा जैसे बेस को लेकर भाजपा आगे बढ़ रही है। 6 दिसंबर को मथुरा में एक बड़े आंदोलन की घोषणा की जाती है और ये घोषणा कोई और नहीं, केशव प्रसाद मौर्य जो उप मुख्यमंत्री हैं वो खुद करते हैं अपने ट्वीट के माध्यम से। अब सबको लगा कि भाजपा का चुनावी रणनीति तैयार है कि अगला मथुरा के नाम पे चुनाव लड़ा जाएगा। राम मंदिर 2024 में मोदी जी के लिए रखा गया है। काशी का भव्य उद्घाटन किया गया, मोदी जी आते हैं, प्रचार प्रसार करते हैं। लेकिन ये सब घटनाक्रम के बीच में आप जो चीज़ मिस कर गए वो ये था योगी जी को साइडलाइन कर देना। हर जगह उद्घाटन में मोदी जी को प्रेजेंट किया गया, चाहे वो पूर्वांचल एक्सप्रेस हो, योगी जी अकेले खो खड़े होकर सड़कों पे वीडियो शूट करवाए, लेकिन कहीं भी मोदी जी ने उन्हें अपने बगल में जगह नहीं दी। ये तो था शुरुआत। चुनाव अपने चरम पे है। 14 जनवरी से नामांकन और बाकी प्रक्रियाएं शुरू हो गई है, लेकिन आपने देखा होगा कि कोई भी केंद्रीय नेता अभी तक प्रचार प्रसार के लिए उत्तर प्रदेश नहीं आया है। कोई भी ऐसा गतिविधि या एक्टिविटी भाजपा की नहीं दिख रही है जैसा बंगाल में दिख रही थी। ममता बनर्जी को हटाने के लिए Amit Shah जैसा नेतृत्व, Amit Shah, Narendra Modi, राजनाथ सिंह जैसे तमाम कैडर जो भाजपा के थे, जो कद्दावर नेता हैं, बड़े चेहरे हैं, ब्रांड हैं, वो सारों ने ताकत झोंक दी थी। लेकिन उत्तर प्रदेश में अभी तक ये लड़ाई दिखाई नहीं दे रही है। उसका कारण ये है कि अब योगी जी को बगल करना BJP और RSS की मजबूरी हो गई है। उसका ही एक उदाहरण आज आप लोगों ने देखा होगा कि उत्तर प्रदेश चुनाव के बंटवारे सीटों को लेकर भाजपा ने एक लिस्ट जारी की और योगी जी को गोरखपुर भेज दिया गया, क्योंकि अयोध्या में अगर वो चुनाव लड़ाते तो योगी जी को हारने की स्थिति थी, चाहे वो मथुरा हो चाहे बनारस हो। योगी जी की छवि इस समय सबसे दागदार, सबसे मतलब एक तरह से विवादित छवि है जिसको भाजपा हाथ लगाना नहीं चाहती है। यही कारण था कि उनकी जो पारंपरिक सीट है गोरखपुर, वहाँ पर उनको भेज दिया गया है। लेकिन इस समय गोरखपुर भी अब उनके जीतना बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि गोरखपुर में जो सबसे कद्दावर नेता हैं, जो गोरखपुर की स्थिति तय करते हैं, एक समय में वो माफिया डॉन और एक आज ब्राह्मण चेहरा है, उनको बिना उनके सहायता के गोरखपुर में योगी जी का जीतना लगभग नामुमकिन है। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि वो विवादित चेहरा आज समाजवादी पार्टी के साथ है और उनके लड़के वहाँ से योगी जी के समक्ष लड़ेंगे, ऐसी उम्मीद की जा रही है। तो लगभग लगभग BJP और RSS ने ये तय कर लिया है कि अब भारतीय जनता पार्टी के अगर योगी जी अपने नेतृत्व में इसे जीतना चाहते हैं तो भारतीय जनता पार्टी आराम से इसे हारने देगी, क्योंकि ऐसी कोई भी क्रियाकलाप या एक्टिविटी BJP की उत्तर प्रदेश में नहीं दिख रही है। अकेले हर मोर्चे पे योगी जी मोर्चा ले रहे हैं, लेकिन उनके साथ देने वाली बहुत सारी जगहें खाली दिख रही है। अगर आप बंगाल और उत्तर प्रदेश के चुनाव में अगर आप कंपेयर करें, अंतर देखें, तो आपको समझ में आएगा कि पूरा संगठन BJP का या RSS का वो योगी जी के साथ खड़ा हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। तो कहीं ना कहीं ये योगी जी के एक घमंड का, योगी जी के एक अपने आक्रामकता का अंत होता यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और समाजवादी सरकार बनने के बाद शायद इनकी जो पुरानी केसेज हैं उसे खोला जाएगा और इन पे कार्रवाइयाँ की जाएंगी। जिस तरह से बुलडोज़र और कानून व्यवस्था का इन्होंने बहुत बड़े लेवल पर दुरुपयोग किया, आम जनता को त्रस्त किया, एक बड़े तबके को त्रस्त किया, उसका कहीं ना कहीं खामियाजा आज इनको भुगतना पड़ रहा है। गोरखपुर में ये हालत है कि वो अपनी खुद की सीट बचा पाए, ये बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ये सब कारण देखने के बाद कि BJP खुद चाहती है योगी जी ये चुनाव हारे और उनका कद काटा जाए, छोटा किया जाए, क्योंकि वो अपने आप को एक देश का नेतृत्व दिखाने की कोशिश कर रहे थे पिछले डेढ़ साल को। और शायद यही कारण है कि जब जब कोई चेहरा देश का नेतृत्व करना और संगठन के ऊपर जाने की कोशिश करता है, चाहे RSS या BJP का संगठन हो, उसे उस व्यक्तित्व को नीचे दफना दिया जाता है। उदाहरण के तौर पर नाथूराम Godse, प्रवीण तोगड़िया, लाल कृष्ण आडवाणी और अब Yogi Adityanath. आगामी वो अपना पूरा जीवन गोरखनाथ मठ में बिताएंगे, ऐसी शुभकामनाएं मैं उन्हें देता हूँ। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।
आप देख रहे हैं Desh Live, देश की आवाज।